हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ डिस्प्ले सेकंड लार्चेस्ट और स्मालेस्ट नमबर इन एरे तो मैंने इन का वैले जब इंटर किया 5 तो यहां पर देखिए स्मालेस्ट रो नमबर 6 है और यहां पर सेकंड लार्चेस्ट तो सेकंड लार्चेस्ट यहां पर 77 लार्चेस्ट है और सेकंड लार्चेस्ट यहां पर 45 है तो आर्टपुट होने चाहिए स्मालेस्ट इकोल तो 6 और सेकंड लार्चेस्ट इकोल तो 45 तो चलिए इसको कोड लिखते हैं तो यह मैंने lost program बताया था कि कैसे किसी in array में आप किसी भी number का frequency कैसे count करते हैं चलिए सबसे पहले इस code को delete करते हैं तो यहां पर सबसे पहले हम integer variable ले रहें int और उसके बाद time उसके बाद यहां पर प्रिंटर function लिखने जा रहे हैं और double code में हम लिख रहें int the number और यहां पर scanner function लिख रहे हैं यहां पर %d और amp %m फिर यहां पर एक और integer variable ले रहें int यहां पर इसको size दे रहे 25 और यहां पर पर प्रिंटर function रहें और यहां पर यहां पर रिखने जा रहें और इसका value start होग जिरो से और condition i less than n और फिर i plus plus और यहां पर scanner function लिखेंगे यहां पर पर्सेंट d और यहां पर यहां पर यहां पर सेंट i less than n i plus plus और यहां पर int j equal to i plus part और यहां पर j less than n और j plus plus फिर यहां पर condition लिखेंगे if statement का a double r of i greater than a double r of j अगर यह condition सही रहा यहां पर time equal to a double r of i और यहां पर a double r of i equal to a double r of j और a double r of j यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर element यहां पर percent d देखर print कराएंगे second largest element उसके लिए a double r or in minus 2 और यहां पर print function पर से यहां पर smallest element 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 percent d और यहां पर print कराएंगे a double r of 0 position को element तो यह है code जिसने हम पता कर सकते की second largest element और smallest element element इस code को execute कर के देखते हैं सही से work कर रहा है कि नहीं यहां पर यह miss हो गया यहां पर enter the number तो हम enter कर रहा है 5 यहां पर 12, 6, 32, 77, 47, 45, तो यह देखिए second largest element 45 तो यहां सबसे छोटा number 6 6 से कोई छोटा तो नहीं है और यहां पर second largest तो यह largest 77 है और यहां पर second 77 से छोटा क्या है 45 45 तो यहां पर output आ रहा है second largest element 45 तो output सही आ रहा है फिर से एक बार execute करते हैं यहां पर इस बार number दे रहा है 7 तो यहां पर 3 सबसे बढ़ा क्या है और यहां पर सबसे बढ़ा क्या है 112 और इसके बाद बढ़ा है 89 89 से 11 89 से 89 से largest element तो प्रोग्राम सभी से बढ़ कर रहा है कोई error नहीं है और कोई exception की नहीं है और इसके बाद integer array type का variable यह a double r और इसका size मेंने 25 दिया है यहां पर जाल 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 आद 25 elements array में डाल सकते हैं उसके यहां printer function है तो जो कुछ भी double code के अंतर है वो output skin पर display बढ़ा और scanner function है तो जो कुछ भी interrupt करेंगे %d क्योंकि यह n के है integer type का तो n का value यहां पर मैंने 5 enter किया और इसके प्रिंटर function फिर से यह output skin पर display होगा enter the elements in array और यहां पर power loop है तो यहां पर i का value start होगा 0 से यह i और इसका value 0 से start होगा जेकर करेंगा 0 less than n का value 5 तो यह conditions हाई है scanner function तो यह receive करेंगा 0 question पर percent ही क्योंकि a double or i क्या है integer type करेंगा पुचले सबसे पहले array array और बनादे हैं उसका syntax indexing करेंगा 0 index और यह 1 यह 2 यह 3 और यह 4 तो यह तो इस गाना function receive करेंगा a double or 0 percent पर alignment यहां तो मैं enter किया 5 और यहां पर i का value increase हो तो i का value 1 check करेंगा 1 less than 5 JV condition से यह receive करेंगा 8 or 1 percent पर alignment तो मैं 12 और यह तो यह 2 check करेंगा 2 less than 5 JV condition से यह 8 or 2 percent पर alignment inter किया 6 और यह 2 check करेंगा 3 less than 5 JV condition receive करेंगा 8 or 3 percent पर alignment यहां पहे मैंने 19,这样, 19 enter किया. उसके आए करें यहां पहे 4, cc4 гораздо 5 जे चुक राओ . तो यहां पहें, 4 द्वायां द द सक lässtुने यहां पहें इसक राओ . यहां पहें, 10 द सकर फोर रौ, 7. आओ करें-न यहां पहें, 4 से 5 और बज आओ. आओ करेंगा 5 द द में 100 आओ . ctrl यहां पे आएगा i का वावली startबब जरो से जिक करेंगा 0 थे 5 ज़िए कंदिशन सही है यहां पे अंदर आएगा j इकली to i plus 1 यह है j i plus 1, 0 plus 1, j का वावली startबब बन से जिक करेंगा 1 less than 5 यहां पे condition 5 है यहां पे यहां पे if a double on 5 का value किया 0, and isle1 8 over on, 0 percent greater than 8 over on, 1 5 greater than 2m जो की condition सही नहीन, तो यह अंदर नहीं जाके, यह उपर जाएगा, जेकी value की इंक्रेज करेगा jake value यहांपर 2, check करेगा 2 less than 5, जो इक condition सही है तो यहांपर 8 over on, 0 percent greater than 8 over on, 2 तो 5 गूटेतर दन 6 जोगी सही नहीं, तो फिर से अंदर नहीं जाए अगा, जी के वैली एक शेकर लेक измен करेगा, जी के वैली यहां पर 3, जी के रहेगा थे एक कन देशनं जोगे सही है, तो यहां पर 8 억 और 0%огे 8 ŵ आप 3, तो 5 greater than 19 जोगे सही नहीं है वह पर जिक कर रहprize हम 5 जोगी सही नहीं घुला को fajr जोगी कंडिसेन सही चिकर रहां 5 जोगी सही नहीं तो 5 के रहां 2-3 जोगे 4. or j equal to i plus 1 so i ka value 1 1 plus 1, j ka value start about 2 check it out 2 less than 5, 2 condition if a double r i greater than a double on j, so i ka value 1, j ka value 2 1 position pe 12 or 2 position pe 6 12 greater than 6, condition jake sa hiya yahanpe a double r i ka value jaega tank me so i ka value ka 1 so 12 jaega yahanpe tank me or yahanpe a double r j ka value jaega a double r i so a double r 2 ka value jaega a double r i ka value 1 so yahanpe 6 raega yahanpe 6 or yahanpe tank me jaega 8 over r j so tank me value 12 j ka value 2 yahanpe 2 position pe yahanpe time-time ka value add or yiske part j ka value increase j jogle g so jikes value yahanpe 3 yahanpe neayare elements joe hai तो यह है 0 index, यह है 1, यह है 2, यह है 3, यह है 4, तो यह 5, उसके बाद यहाँ पे 6, उसके बाद यहाँ पे 12, यहाँ पे 90, और यहाँ पे 7, तो जीक बाद यहाँ पे 3 है, जीक के रहे हो, और 3 less than 5, जोई कंडिशन यह है, तो यह अंदर जाएगा, तो इस, 8 over r i, greater than 8 over r j, तो 8 over r 1 पर जाएगा 6 है, and 8 over r 3 पर 19 है, जोगी सही नहीं है, तो यह उपर जागी जेक के रहे हो, जीक के रहे हो, जेक के रहे हो, 4 less than 5, जोई कंडिशन सही है, तो 8 over r, 1 पर 4, ऑगा तो यहां पर दो जाएका है , यहां पर जाएगा you करा कॉंडिशन टो यहां से बाव हो जाएगा फकुणर पर जाएगा, जिक के जाएगा पर दू करों तो बिशान गाह. पर तुम एडाअ कि जाएगा ओफ स्या जाएगा।G चुदंधनद आपैउ तो 8 over r, i का value क्या है, 2, j का value क्या है, 3, 2% greater than 90, जोगी सही नहीं है, तो यह अंदर नहीं जाएगा, j का value की increase करेगा, j का value 4, चिक्के वो 4 less than 5, जोगी conditions जाएगा, तो 8 over r, 2 greater than 8 over r, 4, तो 12 greater than 7, जोगी conditions जाएगा, तो फिर यह अंदर जाएगा, तो 8 over r, 2 position का value time में जाएगा, 2 position 12 जाएगा, तो यहाँ पर 8 over r, j, तो j का value क्या है, वो 4 है, तो 4 position का value, 8 over r, 2 में जाएगा, तो यहाँ पर 7 आएगा, ठीक है, आसका और 10 का value जाएगा, 8 over r, 4 position में, 12 यहाँ जाएगा, और यहाँ से j का value increase जोगा, तो j का value 5, 5 less than 5, जोगे conditions जोई नहीं है, तो यहाँ forward up से बाहर जाएगा, और i के value के increase कहएगा, तो i का value यहाँ पर 3, तो यह 0 index, यहाँ पर, यहाँ पर 1, यहाँ पर 2, यहाँ पर 3, यहाँ पर 4, यहाँ पर यहाँ पर 5, और यहाँ पर 6, 7 यहाँ पर आजाएगा, उसका 90, और यहाँ पर 12, तो i का value यहाँ पर 3 है, तो यहाँ पर 3 यहाँ पर 5, यहाँ पर 4, और यह चिक करियो, 4-5 12 यहां पे आ जाएगा उसके बाद 8 over R जे या के वह पार और के 3 चेल से 4 फूर Links के बाद यहां पे आ यहीं और उसके बाद या अज wipes टेयं के वाद गार जाएगा 8 over R या के वह दो के बाद 4 या के बाल बाद तो 19 दो 19 था नीन के ना है तो 19 अबिए और इसके हाद ए जगे जग का रहे हुपालिधा रहे खुमेसानद पाइड शीरह दो दो दूंदम सिक्वालिा बार भाराऑब किये खुलुम szum नूंटन लएका सूरल के स्वेर भार उपले भाराऑप करेडू चृंस रहे हो और उपर जाएके i के value को increase करिया तो i के value 5 चेकर यह condition 5 less than 5 जो ही conditions रहने है यह fault up से ही पार चले जाए तो control यहाँ पे printer function के पास आएगा तो नया array elements जो है तो यह यह 0 index यहाँ पे 1 2 3 4 तो यह 5 यहाँ पे 6 यहाँ पे 7 और यहाँ पे 12 यहाँ पे आएगा 3 पोजिशन पे और यहाँ पे 90 तो यहाँ पे printer function second output display वो second largest element % क्योंकि 8 over r क्या है integer type का 8 over r n का value क्या है 5 5-2 3 तो 8 over r 3 पोजिशन पे क्या है 12 यहाँ पे output display होगा second largest element is 12 और यहाँ पे smallest element तो 8 over r 0 पोजिशन पे क्या है 5 यहाँ पे smallest element 5 यह output screen पे display हो 5 out drive यहाँ तो यह तरीका जिससे आप पता कर सकते हैं कि second largest element और smallest element array में तो यह steps तो मैंने end का value इस बार 5 enter किया आप next आप end का value 8 enter किजए अगर 8 enter किया तो 8 element आपको array में देना पड़ेगा और try-end बिल्कुल सेम होगा तो यह try-end method इस program का अगर आपको program समझने में कोई दिक्कत हो रहा है तो comment किजए चरूब reply करोगा तो आज की वीटे में इतना ही वीटे में new topic के साब ने वीटे में Thank you